अखिल भारतियक शत्रिय महासभा के रास्ट्री अध्यक्ष महेंदर सिंग तमवर ने आर्थिक आधार पर आरक्षन लागू करवानी की मांग को लेकर एक बार फिर से रथियात्रा का आगाज किया है नौ मार्च को जम्मू से चल रही यहे रथियात्रा शुकरवार सुभे जिला मुख्याले के समीप वर्ती बहडाला पहुंची जहां पर अखिल भारतियक शत्रिय महासभा के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंदर सिंग्राना और अन्यत अमाम स्वर्ण समाज के लोगों ने इ पर अन्यति वास शेमत्या अर्थिक आदार पर अरख्षि को उना चाहिए अकर आप इस बास से सहमत्य है कि समाजका महूल करो हम सभी अज अपने-पने मॉबायल पर इन मांगों का समर्थन करें सोषल मीडिया वेमाना है सोचल मीडिया से सरकार पर और समाज में भी एक जनाभ दोनां होगा, जागरती होगी और सरकार पे दिवाब मने का बहुत पहुत देडी है, महेंदर सिंग तॉः राश्ट्रिय अध्यक्स, अखिल भारती एक्शत्रिय ears वासवा, नो अगस्त के इतिहासिक दिन अखिल भारती एक सत्रिय महासवा ने जमू से राश्टर ब्यापी रत्यात्रा देश में आर्थिक आधार पर आरक्षन को लागू करवाने के लिए जातिगत आरक्षन को समाप्ट करने के लिए पूरे राश्टर में समाजिक समरस्टा का महौल बनाने के लिए महान पुरुशों के इतिहास को के सरक्षन को सरक्षन करने के लिए और देश में एक जन अंदोलन के तोर पर आर्थिक आधार पर आरक्षन की मांग को लेकर आपको याद होगा सन दोजार दस में इसी जगे पर पहली रथियात्रा जो दिशारा के जिन 17 अक्टूबर 2010 को चली थी और साले पांट मेंडे की रथियात्रा थी काश्मीर से कन्या कमारी कन्या कमारी से दिली और उसका नतीजा हुआ कि हर्जाना ने दस पर तिसाथ अरक्षन पांसफ़नी जातियों को दिया कि दूसरी रथियात्रा जो जो जम्मु से उसी जगे से रातिल्वो dau से दोजास स्थारा में नो घस्त को चली और वो भी इसी स्थान पे आई इसी होटल पे आई वो जम्मु से कन्या कमारी कlasting' से दिली चली और दोजास हारा की रथियात्रा का प्रणाम ये हुआ कि हिंदुस्तान की सरकार ने केंद्रिये सरकार ने पारलियमेंट में कानून पास करके समिधान में संशोधन लाकर दस परतिशत अरक्षन देश में लागू किया लेकिन अकिल भारती एक सतिरी मासबा का ये मानना है ये माँग हैं कि जाती का से अरक्षन ऊना खतम होना चाहिए दीके ये भी बछांती है प्रणार के क्achment का क्रेंड़या उठ्षे हैं नहीं जो अरक्षित वर्ग है जो अनरक्षित वर्ग है उन स्ब के मांग करे हैं जिन लोगों को जिन जाती नहीं पहुंचा है, तो यह सरकार से मांग है, कि यह जाती को तरक्षन समाद क्या जाए, आर्थी को दार के आरक्षन लाद हो, ताकि देश में, राश्टी में, समाज में, भावना, एक कच्छा होने की भावना बनी रहे, राश्टी एक खंड़ता कायम रहे, और आपस में भ चल रहा है, सो में से नबे मेसेज इस बात क्याते हैं, जो जाती में, जातीयों में कच्छता पैदा करने बाते होते हैं, जो जाती के अधार पर, धर्म के अधार पर, इलाके के अधार पर, औरने के अधार पर, ये, मन मुटाव पैदा करने के एक बहुत असफल और बहुत कि Hmm Haast किया जा रहा है जो किजा दास्तर के लिए देश के लिए समाज के लिए बहुत कतर ना का है शी रामचन्दर जी में भिलने के जूटे बेर शौद लेने के लीए नहीं खाई थे शीरी राम चंदर जी ने मैसेज दियाता समाज को, कि जाती कोई चीज नहीं होती, किसी भी देश के नहीं, दुनिया के किसी महान मिख्टी ने जाती पाती की बात नहीं करी, धर्म की बात नहीं करी, मानव जाती की बात करी है, मानव के खल्यान की बात करी है, तो ये भी हमारी प्राहमन भी हैं वैश्य भी जालहें सब भाकों को लेकर अरक्षिट और अनारक्षिट अब हुएंप्वार्गों को से प्रस्यार भरकों धरने team दिवे हिमाचल टीवी के लिए उना से मुनिंदर अरोडा की रिपोर्ट हिमकैप्स संस्थान में नर्सिंग कोर्सों के लिए भी दाखिले शुरू है नर्सिंग संस्थान इंडियन नर्सिंग काउंसल दिली वप्रदेश विश्व विद्याले से मानिता प्राप्त है नर्सिंग कोर्स में चात्राओं के लिए B.S.C. नर्सिंग, G.N.M., A.N.M. और पोस्ट बेसिक नर्सिंग कोर्स करवाए जा रहे हैं दाखिले के लिए संपर्क करें हिमकाप्स इंस्टिट्यूट ओफ प्रोफेशनल एजुकेशन बढ़ेडा तहसील हरोली जिला उना अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 01975282206 या 9817938904 पर या जाए हिमकाप्स की वेबसाइट www.himcaps.org पर आस्था इंसिट्यूट इसपुर में दाखिला प्रक्रिया शुरू हो गई है आस्था इंसिट्यूट के चियर्मेन आरिस राना ने बताया कि हमारा इंसिट्यूट रास्ट्रिय लगु उद्योग नीगम सुक्ष्म लगु मध्यम उद्यम मंत्राले भारत सरकार द्वारा मानेता प्राप्त इंसिट्यूट है इंसिट्यूट पिछले बारे वर्षों से बच्चों का भविश्य उजबल कर रहा है इंसिट्यूट में 11 ट्रेड चलाए जा रहे हैं जिसमें फैशन डिजाइनिंग, पोटल मैनेजमेंट, ब्यूटिशियन, कम्प्यूटर सॉफ्ट्वेर, कम्प्यूटर हार्डवेर एंड नेट्वर्किंग इलेक्रिशियन, फिटर, एसी एंड, रेफ्रीजरेशन, डीजल मेकैनिक, प्लम्बिंग, एडवांस फैशन डिजाइन ट्रेड चलाए जाते हैं दूध की नदियां पहने को तयार, लोजी अब आ गया वशिष्ट पशु आहार वशिष्ट पशु आहार में संतुलित मात्रा में प्रोचीन, कार्बो हाइड्रेट्स, वसा, विटामिन्स और खनीच पदार्थों को सही मिश्ण में मिलाकर गोली का रूप दिया जाता है ताकि संतुलित आहार द्वारा दूध का उत्पादन बढ़ाया जा सके ज्यादा जानकारी के लिए संपर्क करें वशिष्ट एग्रो इंडस्ट्रीज बाथरी बेला हरोली उना इन नंबर्स के माध्यम से आप संपर्क कर सकते हैं 9891-99-00-08 या 88-944-90-999 पर